नेक्स्ट क्वेश्चन, uh, 2017 का सवाल है। Question says a capacitor is charged by a, by a battery, the battery is removed and another identical uncharged capacitor is connected in the parallel. सवाल ये है कि total electrostatic energy of the resulting system, option है कि decrease by a factor of 2, uh, remains the same, increase by a factor of 2, या फिर increase by a factor of 9, sorry by a factor of 4। Simple सवाल है। अगेन यहाँ पे एनर्जी के हमारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। सो, uh, इस सवाल को हम कुछ ऐसे करेंगे कि मान लीजिए ये आपका एक capacitor है जिसको हमने, इस तरह की बातें हम क्लास में एनर्जी के ऊपर बहुत सारे सवाल करते हैं। सो, ये आपका capacitor है, कैपेसिटी इसकी सी है, इसको हमने फुली चार्ज कर दिया अपनी बैटरी से। सो, इसके ऊपर आप जब फुल चार्ज कर दिया है तो इसके ऊपर आपका जो चार्ज आ जाएगा वो है, लेट्स से यहाँ पे आ गया प्लस सी वी और यहाँ हो गया माइनस सी वी, बिकॉज हमें पता है Q is equal to C V होता है। अब जब आपने इसको कनेक्ट किया है इस वाले कैपेसिटर्स के साथ जो कि अनचार्ज था, तो कुछ चार्ज यहाँ से फ्लो करके यहाँ आएगा, तो कुछ चार्ज यहाँ से यहाँ फ्लो करेगा, कुछ चार्ज यहाँ से वहाँ फ्लो करके जाएगा, और इन दोनों के बीच में एक कॉमन पोटेंशियल आ जाएगा जिसको हम नाम देते हैं वी डैश, राइट। और वो वी डैश हमें बताने की ज़रूरत है, वो सवाल अगर वी डैश फटाफट निकाल लेंगे तो आंसर अपना बहुत जल्दी आ जाएगा, राइट। सो वी डैश के लिए हम लिख सकते हैं कि जो आपका चार्ज है, कुछ चार्ज जो यहाँ से यहाँ फ्लो करके गया है, अगर देखेंगे इस सिस्टम का अपना चार्ज जो है वो कंजर्व्ड है, कुछ चार्ज यहाँ से यहाँ फ्लो किया है, इधर से उधर नहीं गया है। तो इनिशियल चार्ज जो आपका इन दोनों प्लेट्स के ऊपर था वो था C V plus zero. Final charge जो इन दोनों के ऊपर होएगा वो होएगा सी वन, इसका C multiplied by V dash plus C, इसका वी डैश। दोनों का कैपेसिटेंस क्योंकि बराबर है तो लाइफ और आसान हो गई। सो, इससे मतलब ये हो गया, इससे ये आ गया कि V will be equal to, V dash will be equal to V by two. तो अब इनका पोटेंशियल हाफ हाफ दोनों पे डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। सो अब एनर्जी अगर लिखने लगेंगे तो इनिशियल एनर्जी जो हमारी कैपेसिटेंस की थी वो थी half C V square plus zero. Final energy जो हो जाएगी वो इस वाले का दोनों कैपेसिटर की एनर्जी लिखते हैं, वो होएगी half C V by two का square plus half C V by two का स्क्वायर, और इन दोनों का जब हम ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा one by four C V square. So based on this हम कह सकते हैं कि इनिशियल एनर्जी जो थी आपकी हाफ सी वी स्क्वायर थी, अब वो one by four C V square हो गई। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number A decreases by a factor of 2 would be the right answer.